यूपी के बुलन शहर में फोल्टेक्निक के छातर की गोली मार कर हत्या कर हत्यारे मोखे से फरार हो गई पुलिस ने अग्यात हत्यारों के खिलाफ मामना दर्जकर जान शुरू कर दी है और शव को पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया है ये तस्वीरे बुलन शहर के अनूप शहर कोतवाली शेत्र के नगला ढोलन गाउं में रहने वाले पोल्टेक्निक के छातर सुदेश की हैं जो सोनिपत से दो दिन पहले ही स्कूल से छुट्टी लेकर अपने गाउं आया था सत्रा नवंबर की शाम को सुदेश खेत पर पानी लगा कर लोट रहा था कि रास्ते में अग्यात मदमाशों ने गोली मार कर सुदेश की हत्या कर दी और फरार हो गए सुदेश की हत्या से इलाके में संसनी फैल गई मोके पर पहुची पुलिस और फोरेंसी विभाग की टीम ने घटना सल का निरिक्षिक किया और शव का पंचनामा भर पोस्ट माटम के लिए भेशिया पुलिस अब हत्यारों की और हत्या के कार्णों की तलाश में जूटी है किया इपर टिपनी को पुलिस दिनी से कर रहा है वो अपने खर आया हुआ था और बाद में उसको गोली माटम के अज्यात अभी उपत्या की अज्यात अभी तवरा उसकी अथिया की अचनवीन प्रारम कर दी गई है बैधानिक करवाई की जा रही अभी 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 कि आशनाई का पुष्चकर है जिसमजे से रहतना हुआ है बहुत जल्दी हम घटना काना हुआ था है को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइफ शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवादी